अगर आप भी EPFO में इंवेस्ट करते हैं तो आपके लिए अच्छी ख़वर है क्योंकि एक ऐसा बड़ा बदलाव होने जा रहा है जिससे PF के पैसो से होगी जादा कमाई आईए जानते हैं इस बारे में पूरी डिटेल्स वीडियो में आगे ये तो हम सभी जानते हैं कि EPFO यानि की Employees Provident Fund Organization PF के पैसो को मैनेज करता है और इससे जो कमाई होती है उसी से सभी PF अकाउंट होल्डर्स को रिटर्न मिलता है इसके लिए PF से कलेक्ट हुए फंड को कई इस चीज के लिए EPFO ने Ministry of Finance समपर किया है और इसके लिए प्रपोजल में ऐसी चीज जोड़ी है जिससे ये इंशॉर होगा कि शेयर्स में इन्वेस्स से जादा से जादा कमाई हो और साथ ही मार्केट की उथल पुथल से नुकसान की आशंकाए कम से कम रहे EPFO के निर्णे लेने वाली टॉप यूनिट Central Board of Trustee ने हाली में EPFO को इस बात की मंजूरी दी थी कि ETF से रेडीम से जो रकम प्राप्त हो रही है उसे फिर से शेयर मार्केट में इन्वेस्ट किया जा सकता है EPFO की Central Board of Trustee की मार्च महीने की आखरी वीक में बैठक होई थी ETF प्रोसीट को शेयर मार्केट में रेइन्वेस्ट करने से रिलेटेड प्रोपोजल पर उसी बैठक में मोहर लगी थी इस प्रोपोजल पर Central Board of Trustees से मन्जूरी लेने के बाद सिर्फ वित्यमंत्राले की मोहर लगनी बाकी है एक बार जब EPFO को वित्यमंत्राले से मन्जूरी मिल जाएगी तभी ETF प्रोसीट को शेयर मार्केट में फिर से इन्वेस्ट करना पॉसिबल हो पाएगा अभी नियामा कहते हैं कि EPFO अपनी कमाई के 5-15% को इक्विटी या उससे जुड़े सादनों में लगा सकता है आपने भी EPFO में पैसे लगाएं हमें कॉमेंट में लिख के ज़रूर बताएं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूले और हमारे चानल पैसे लाइफ को अभी सब्सक्राइब कर ले